complex numbers यह आज का हमारा टॉपिक है real numbers as a complex number क्या आप इसका आंसर जानते हैं तो उसके लिए आप कोई भी number select कर लीजिए यह आपकी चोईस है under root minus 9 under root minus 16 अब आप देखिए आपने क्या लिखा under root minus 9 इसको आप कैसे लिख सकते हैं under root 9 multiply under root minus 1 अब इसी concept का आप यूज करके आप under root minus 16 को लिखिए under root 16 multiply under root minus 1 under root 9 की value आपकी 3 हो जाएगी लेकिन under root minus 1 को क्या बुलते हैं आपने पड़ा होगा तो इसको हम i की form में लिखते हैं और इसको हम पड़ते हैं आयोटा ठीक है अब आप 16 under root 16 की value कितनी हो जाएगी 4 और यहां पर under root minus 1 की लिखिए कितना आजाएगा आयोटा तो यह आपके पास क्या नंबर बन गया 3 multiply आयोटा और 4 multiply आयोटा तो 3 क्या आपके एक real number और आयोटा क्या आपका imaginary number इसी टाइप से आपका 4 multiply आयोटा में क्या हो जाएगा multiply imaginary number is equal to imaginary number यह आप इसको ऐसे conclusion में बोल सकते हैं कि real numbers का multiply जब कभी imaginary numbers में होता है तो आपको हमेशा imaginary number ही मिलता है तो multiply आपने करा तो क्या मिला आपको 3 आयोटा और second hand side पर आपको मिला पूरा आयोटा तो आप देख लीजिए यह लाइन आपके लिए बहुत जारा इंपोर्टेंट है इसको आप याद कर लीजिए रियल number multiply imaginary number is always equal to imaginary number यह की standard form होगी भी आयोटा के form में हम इसको लिख सकते हैं अब देखिए water complex numbers complex numbers क्या होते हैं तो आप एक number line draw करें अब आप जानती है कि number line पर जो भी number draw करें आते हैं वह सारे के सारे कैसे numbers होते हैं real numbers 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 that are spotted or plotted on the number line are real numbers 3 minus 3 4 6 यह सारी क्या होगे आपके real numbers हो गए अब आप देखिए जब आपको यह वाली लाइन आपको याद हो जाए और draw कर लेंगे तो आप में लिया 4 प्लस 3 आयोटा को अब दीखिए यहां पर आपका 4-3 आयोटा दो examples हो गए अब इसमें आपका 4 क्या है real part और 3 आयोटा एक तरीके से क्या हो गया imaginary part तो जब कभी भी आप इस type से कोई भी number लिखते हैं जिसमें आप combine करके लिखेंगे real part और imaginary part को तो आपको finally जो आंता मिलेगा वह आपको complex नंबर के form में मिलेगा तो 4 प्लस 3 आयोटा आपका क्या है यह आपका complex नंबर है यह भी आपका complex नंबर है तो आपका conclusion क्या निकला यह आपके इतने सारे examples है कि इस type से जब कर भी number नंबर लिखे जाएंगे वह आपकी complex नंबर के example होंगे में real part और imaginary part का combination आपका हमेशा complex number कहलाता है standard form क्या होगी ए प्लस बी आयटा एक है आपका रियल पार्ट और बी आयटा क्या आपका imaginary part अब एवरी नंबर इस complex नंबर विच जी रो एजिस imaginary part कि आपकी most important line है इस वीडियो की कोई भी नंबर हो आपका complex नंबर होता है लेकिन condition क्या है जीरो उसका imaginary part होगा अब आप consider करिए एक नंबर 7 को तो 7 को आप कैसे लिख सकते हैं इससे 7 की वैल्यू पे कोई फरक नहीं पड़ेगा मतलग क्या होगी जीरो सैवन को जीरो में अगर प्लस करोगे तो उसकी वैल्यू क्या रहेगी सेविन की सेविनी रहेगी तो इसका मतलब किसी भी नंबर को कॉंप्लेक्स नंबर में चेंज कर सकते हैं तो यह आपका रियल पार्ट है और दूसी साइज जिरो याटा यह आपका इमेजनरी पार्ट है अब देखें यह जब आपने इतना सीख लिया तो उसके बाद आपको क कोई भी प्रॉलम नहीं होगी कि किसी भी नंबर को हम कॉंप्लेक्स नंबर के फॉर्म में कैसे लिखें थोड़ा समरी कर लेते हैं आप तक हमने क्या सीखा दियल नंबर मल्टिप्लाई इमेजनरी नंबर इस इक्वाल टू इमेजनरी नंबर तो यह आपका क्या हो जाएग इसकी स्टेंडर्ड वर्म क्या है ए प्लस बी आयोटा ए प्लस बी आयोटा की फॉर्म में कोई भी कॉंप्लेक्स नंबर डेनोट कर सकते हैं चीक है इसका ब्सके शोट्टे लिजी जिससे आपको बार में याप करने में आसानी होगी आएओप यह आपको समझ में आ गया हो